आप सबने एक वीडियो देखा होगा जिसमें की चार लड़कियों ने मिलकर एक लड़के की जिसकी पिटाई हो रिजी पुलीस से बचाया था उनमें से एक ये है अप्षरिस्टा की लड़ाएं को जिन्दा आता है और शायद इसी वज़े से आज 20 दिन से जादा समय हो गया हैं में अभी तक जामे और शाहिन बाद में प्रोटेस्ट चल रहा है साविध्री बाय और पातिमा शेक का जो सपना था महिलाओं को लेकर जो सपना ने उन्हों ने देखा था है और जिस तरह से इस पूरे प्रोटेस्ट को जामय की महिलाई लीड कर रही है तो हम देख सकते हैं कि कैसे वो सपना पूरा होते वे दिख रहा है। कहते हैं कि जामिया में बस मुसल्मान करते हैं और बस मुसल्मान ही प्रोटेस्ट कर रहे हैं लेकिन मैं बताना चाहती हूं कि जो जामिया का पॉपुलेशन है वो नॉन मुसलिम का है और इस ललाई में हिंदूस भी हमारे साथ है सिख भी हमारे साथ है और क्रिश्चन्स भी ह हमारे साथ हैं 15 तारीक को जो हमला हुआ जानिया पे हम देख सकते किस तरीके से administration के बिना permission के पुलिस घुसती है campus के अंदर वो firing करती है tear gas shell यूज करती है bullets यूज करती है library के अंदर घुसके reading hall के अंदर घुसके विमन reading hall के अंदर घुसके washroom के अंदर घुसके और मस्जित के अंदर घुसके इस बरबरता के साथ जो दिल्ली पुलिस है वो महिलाओं पे हमला करती है और students पे हमला कर सकती है यह जो पूरा हमला है मोधी सरकार का मोधी सरकार कहते हैं बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ और जब मस्लिम महिला इतना struggle करके यूनिवरस्टी में पहुचती है तो हम देखते हैं कि इस बरबरता के साथ दिल्ली पुलिस हमला करती है गालिया देती है और communal चीजे बोलती है जब हम कैंपस में से तो दिल्ली पुलिस आती है और हमें बोलती है कि तुम लोग जिन्ना की अउलाद हो तुम लोग पाकिस्तान जाओ और तुम लोग एंटी नैशनल हो तुम लोग देश का नमक खाते हो हम बताना चाहते हैं जब पार्टीशन हुआ था तो हमने बिल्कुल चूज नहीं किया था कि हम पाकिस्तान जाएंगे हम इस देश में ही रहे थे और हम देश में ही मरेंगे जब दिल्ली पुलिस कैंपस में आई थी और डिटेन करकर लोगों को हाथ उपर करके जब पुलिस सेशन ले जा रही है तो आप देख सकते हैं कि कैसे थीट करीती जैसे हम कोई टेरिस्ट हो या हम क्रिमिनल हो जब महिलाओं को डिटेन करके ले जा रही थी तो दिल्ली पुलिस ये बोलती है कि सर पर पड़्डा रख लो कुछ गलत हो जाएगा तुम्हारे सार तो हम देख सकते हैं कि मोधी सरकार किस तरह हमला कर रही है इंस्टिटूशन्स पे और महिलाओं पे किस तरह हमला हो रहा है इस देश में और जिस परिके से ये प्रोटेस रुका नहीं है अभी तक शाहिनबाद में महिला अभी तक प्रोटेस कर रही है जाम्या में ये प्रोटेस अभी तक चल रहा है और अन पत्तक लड़ेंगे जब CA और NRC CA वापस नहीं ले लेते हैं साथियों के बाद समझने की बहुत जादा जरूरत है कि ये लडाई काफी लंबी है ये बस मुस्लिमों की लडाई नहीं है ये देश बचाने की लडाई है ये समीदान बचाने की लडाई है ये देश बचाने की लडाई है जिस तरीके से दिल्ली पुलिस कहती है कि स्टूडेंस जो वो पत्थर भेक रहते हम पे हमारे पास विज्वल्स है हमारे पास प्रूफ है कि किस तरह दिल्ली पुलिस फाइरिंग कर रही है स्टूडेंस पे चाहिनैं ऐसे प्रूफ हरे हमारे प्रोटेंस फायाई हृफ है कि दिसपरस करने के लिए मार रही थी वो हमें जान से मारने के लिए मार रही थी जब वो मस्जिद में घुसती है तो जो स्टूडेंस नमाज पढ़ते हैं उनको बोलती है कि तुम नमाज पढ़ोगे और लाठी चार्ज करना स्थ कर देती है हमें ये बात समझने की जरूरत है कि जिस तरीके से दिल्ली पुलिस कैमपस के अंदर घुसी ये बस स्टूडेंस के अगेंस ये हमला नहीं था ये पुरे मुस्लिम कम्यूनिटी के उपर हमला था किस तरीके से जो मस्जिद का इमाम है उसको लाठी चार्ज करके उसको मारा जाता है किस तरह जो जामिया के स्टाफ है जो जामिया के गार से उन तक को भी नहीं छोड़ा जाता है साथियों ये लड़ाई काफी लंबी है और महिलाई सलग पर उतर चुकी है और हम तब तक लड़ेंगे जब तक इस CA और NRC वापस नहीं ले लेते है इनकलाब जिन्दाबाद शुक्रिया साथ